Good morning kids, welcome you all to Shanti Kunj online classes. Students, आज आपका English का पीरियड है, तो English के पीरियड में हम आपका लास्ट लेसन कंटिन्यू करेंगे, जो कि है आपका lesson number ten, The Tailor and His Friend. मैंने आपको लेसन की रीडिंग अच्छे से करवा दी थी, आपको डिफिकल्ट वर्ड्स और वर्ड मीनिंग लिखने के लिए दिए थे। तो चलिए हम लोग एक्सरसाइज करना शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट्स, आप सबने अपनी बुक्स निकाल ली हैं। देखिए, आप अपनी बुक निकाल लीजिए। आपका lesson The Tailor and His Friend, lesson number ten, page number forty five. क्योंकि लेसन हमारा कंप्लीट हो चुका है, हम लोग पढ़ चुके हैं। आप लोगों ने घर पे रीडिंग किया कि नहीं? और जो होमवर्क मैम ने आपको दिया था आपने कंप्लीट कर लिया? आप चलिए, सबसे पहले हम आपके हैं क्वेश्चन एंड आंसर, तो हम लोग क्वेश्चन एंड आंसर्स कर लेते हैं। देखिए, आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, हु वाज कालू? कालू कौन था? तो कालू वाज टेलर। सिर्फ आपको इतना आंसर लिखना है। नंबर टू क्वेश्चन है, what did Kalu make? Kalu ने क्या बनाया, क्या किया? Kalu made to play a trick. Kalu को क्या सूझा? एक शरारत करने की सूझी। हु वाज अप्पू? अप्पू कौन था? Appu was elephant. अप्पू एक हाथी था। What trick did Kalu play? Kalu ने कौन सी शरारत की, क्या उसको सूझा करने के लिए? Kalu played a trick to prick Appu's trunk with his needle. Kalu ने क्या किया, शैतानी के तौर पे उसने अपनी सुई से उसकी सूंड में चुभा दिया। What did Appu do? Appu ने उसके बाद क्या किया? Appu filled his trunk with water and throw at Kalu shop. Kalu, Appu ने क्या किया, अपनी सूंड में पानी भरा और कालू की दुकान पर डाल दिया। ठीक है, तो हमारे क्वेश्चन आंसर्स हो गए पूरे। ऑलराइट, उसके बाद देखिए स्टूडेंट्स, आपके वन वर्ड आंसर्स हैं। वन वर्ड आंसर्स मैं आपको बुक में करवाती जा रही हूँ, आप लोग फिर कॉपी में लिख लीजिएगा। हु वाज कालू's फ्रेंड? तो आप लिख देंगे यहाँ पे हु की जगह हु काट के आप लिख देंगे Appu. Appu was Kalu's friend. Who gave nice thing to Appu to eat? कौन देता था? तो आप लिख देंगे कालू। हु की जगह Kalu. Kalu gave nice thing to Appu to eat. What did Kalu prick in Appu's trunk? तो क्या लिख देंगे आप? आप यहाँ पे लिख देंगे, आप लिखेंगे कालू प्रिक्ट, ये यहाँ पे ईडी लगा देंगे, यहाँ पे ईडी, यहाँ से Kalu pricked needle, N double E D L E, needle in Appu's trunk. बस आपका आंसर पूरा हो गया। Where did Appu fill his his trunk? तो इन द रिवर। कहाँ से? रिवर से। आप लिखोगे यहाँ पे इन द रिवर, नदी से।
In the river Appu fill his trunk. What all became wet? तो न्यू क्लोथ्स, क्या लिख देंगे आप यहाँ पे? New clothes, new clothes all became wet, या फिर ऑल न्यू क्लोथ्स, ये ऑल यहाँ हटा के यहाँ लगा देंगे, all new clothes became wet. Answer हो गया आपका। उसके बाद देखिए फिल इन द ब्लैंक्स है। Kalu the tailor had a dash near the river. क्या थी कालू की? शॉप, ये आपका नंबर वन पे shop. Appu came to his shop dash every day, number two पे आएगा every day. Appu ran away in pain, ये number three. Dash and dash became good friend, तो कालू एंड अप्पू, ये आपका फोर्थ है और ये फाइव है, ये इसका यहाँ पे लिख देंगे Appu and Kalu became good friends. ठीक है, हो गया आपका। उसके बाद में स्टूडेंट्स ये देखिए number the event as a story took place, इसमें आपको नंबर डालने के जैसे आपकी बुक में लेसन आया है, तो ये आपका होमवर्क है, ये आप लोग खुद से करेंगे। ऑलराइट, तो हमारा लेसन पूरा कंप्लीट हो गया है, मैंने आपको करवा दिया है question answer, one word answer, fill in the blanks और नंबरिंग वाला काम आप खुद से कर लेंगे। ऑलराइट, तो आप लोग कॉपी में सारा काम कंप्लीट कर लीजिएगा, जल्दी ही स्कूल खुलेंगे तो आपकी कॉपीज चेक की जाएंगी। Okay students, bye bye.